अस्सलाम क्लास, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है mix stream cash flow time value of money का। हम लोगों ने देखना था, हम लोगों ने सिंपल present और future value को कैलकुलेट करने का तरीका हम लोग देख चुके हैं प्रीवियसली। आज हम लोग जो है वो इसका क्विज नंबर फोर का solution आप लोगों को जो है वो शो कर रही हूँ और यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि किस तरह से mixed stream cash flow के क्वेश्चंस को जो है वो किया जाता है। सबसे पहला हमारे पास क्वेश्चन है जी, हमारे पास for each of the mixed stream of cash flows shown in the following table determine the future value at the end of the final year if the deposits are made into an account paying annual interest rate of 12%. Interest rate हम लोगों को 12% गिवन है, ठीक है। ए केस की जो है वो थ्री इयर्स के Cash Flows दिए हुए हैं, इसका मतलब हमने तीन सालों के लिए इसकी future value फाइंड आउट करनी है। बी केस के जो है वो पाँच साल के दिए हुए Cash Flows, तो हमने पाँच साल के आखिर में जो है वो इसकी future value कैलकुलेट करनी है। और सी केस में हम लोगों को फोर ईयर्स के दिए हुए हैं हम लोगों को जो है वो Cash Flows, तो इसका मतलब हम फोर इयर्स के एंड पे हम लोगों ने इसकी जो है वो value कैलकुलेट करनी है। मैं यहाँ पर इस बात को जो है वो डिटेल में डिस्कस करती जाऊँ कि हम लोग का देखें ईयर फर्स्ट पे हम लोग को फर्स्ट डेट पे ही हम लोगों को जो है वो cash flow रिसीव हो गया। यहाँ पर ईयर फर्स्ट पे हम लोग को फर्स्ट ईयर पे ही cash रिसीव हो गया nine hundred dollar, end of year नहीं लिखा हुआ, तो एंड ऑफ ईयर तक ये एक साल बनेगा, ठीक है। यहाँ से ये देखें वन से टू तक वन, वन ईयर, टू से वन से यहाँ पर देखें थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक टू थाउजेंड ट्वेल्व का अगर हम लोग ईयर ले रहे हैं तो थर्टी ए यकम जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक जो है वो एक साल बनेगा। फिर थर्टी इकतीस दिसंबर दो हज़ार बारह से इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेरह तक दूसरा साल बनेगा, ठीक है। और इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेरह से इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह तक तीसरा साल बनेगा, यानी कि ये इनकी future value जो है वो तीन सालों के लिए कैलकुलेट होगी, ठीक है। यानी कि ये जो है वो यहाँ पर हमने जो है वो कैलकुलेट करनी है at the end of the future value at the end of the final year. तो ये तीन साल थर्ड ईयर, थर्ड ईयर का मतलब है कि इकतीस दिसंबर 2014 को हमने value कैलकुलेट करनी है। तो ये तीसरे साल जो कि हमारे पास यकम जनवरी 2014 को ये cash flow जनरेट हो रहा है, तो दो हज़ार इकतीस दिसंबर 2014 तक जो है वो ये एक ही साल के लिए जो है इसको कैलकुलेट करेंगे। एक हज़ार जो है वो 2013 की इकतीस को या यकम को हमें रिसीव हो रहा है, तो इसके लिए इसको कैलकुलेट करने के लिए दो साल होंगे। और इसको जो है फर्स्ट वाले को 900 को कैलकुलेट करने के लिए यानी कि future तक जाने के लिए तीन साल रिक्वायर होंगे। इसी तरह से दूसरे केसेस में भी होगा, इसके लिए एक साल रिक्वायर होगा, ठीक है। पाँच पाँच हज़ार को कैलकुलेट करने के लिए पाँचवें साल के आखिर तक पहुंचने के लिए इसको एक साल की ज़रूरत है ना, एक साल का इसका कैलकुलेशन होगी। दस हज़ार को कैलकुलेट करने के लिए चौथे साल में पड़ा हुआ है, इसको पाँचवें साल तक पहुंचने के लिए, पाँचवें साल के एंड तक पहुंचने के लिए दो सालों की ज़रूरत है। फिर इसको बीस हज़ार को तीन की, इसको चार की और इसको पाँच की। इसी तरह सी में देखेंगे, इनके भी इसी तरह से हैं। आगे हम लोग कैलकुलेशन देखते हैं।
सबसे पहला जो है हमारे पास future value of mixed stream cash flow. हम लोगों को future value का फॉर्मूला पता है। हम लोग जब मिक्स स्ट्रीम कैलकुलेट कर रहे होते हैं, मतलब हमारे Cash Flows डिफरेंट आ रहे होते हैं, तो हम लोग एक ही बार में उसको कैलकुलेट नहीं करते। हम लोगों को बार बार जो है उसको मतलब एनुइटी के थ्रू हम लोग उसको कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि हमारे Cash Flows जो हैं वो सेम नहीं हैं। हम लोगों ने इसको डिस्कस किया हुआ कि एनुइटी में हमारे Cash Flows भी सेम होते हैं, नंबर ऑफ ईयर्स फिक्स होते हैं और हमारा टाइम पीरियड भी फिक्स होता है। तो अब ये जो है वो हमारा मिक्स स्ट्रीम को जो है वो उसमें हमारे Cash Flows डिफरेंट आ रहे हैं, मतलब हम लोग को present value future value का फार्मूला, सिंपल फार्मूला यूज करेंगे इसको कैलकुलेट करने के लिए। अब ये देखें कि नाइन हंड्रेड को जो है वो हम तीन सालों के लिए कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि नाइन हंड्रेड को तीसरे साल तक पहुंचने के लिए फर्स्ट साल, पहले साल की हमारी cash flow है ना नौ सौ, ये देखें यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट ईयर का Cash Flow है नौ सौ, तो इसको तीसरे साल, साल तक पहुंचने के लिए तीन साल रिक्वायर हैं, ठीक है। तो तीन साल के लिए इसको कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। ट्वेल्व परसेंट हम लोगों को इंटरेस्ट rate दिया हुआ है, इसको हम लोग थ्री ईयर्स के लिए कैलकुलेट करेंगे तो twelve hundred sixty four dollar point four three जो है वो ये आ जाएगा। फिर जो है हमारे पास थाउजेंड दिया हुआ है, तो थाउजेंड हमारा जो है वो यहाँ पर पड़ा हुआ है, ठीक है, सेकेंड ईयर में। तो इसको तीसरे साल तक पहुंचने के लिए, तीसरे साल के एंड तक पहुंचने के लिए दो साल रिक्वायर हैं। एक तो इसने अपना यकम जनवरी को दो, यकम जनवरी दो हज़ार तेरह के पे हमारे पास ये अमाउंट पड़ी हुई है एक हज़ार की। एक तो ये इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेरह तक एक साल और इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह तक दो साल, यानी कि यहाँ पर ये देखें, ये आपको ये इसी चीज़ को ये रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसको दो साल रिक्वायर होंगे, इसको जो है वो हम लोगों ने दो सालों के लिए कैलकुलेट करना है। और नंबर थर्ड पे जो बारह, दो सालों के लिए बारह परसेंट से कैलकुलेट किया तो ये अमाउंट आ गई। और बारह सौ को जो है हमने एक साल के लिए कैलकुलेट करना है, क्योंकि ये फिफ्थ ईयर, थर्ड ईयर के स्टार्ट में पड़ा हुआ है और थर्ड ईयर के एंड पे हम लोगों ने जो है वो अपनी future value कैलकुलेट करनी है। यहाँ पर क्वेश्चन में आप लोगों को फिर से शो कर दूं कि यहाँ पर जो है वो बारह सौ जो है वो यकम जनवरी दो हज़ार चौदह की हमारी value पड़ी हुई है, तो यकम इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह तक हम लोगों ने इसको कैलकुलेट करना है। तो ये हमारा जो है वो बारह सौ एक साल के लिए कैलकुलेट होगा। यहाँ पर हम लोगों ने बारह सौ को एक साल के लिए जो है वो ये देखें नंबर ऑफ ईयर वन ईयर लिया है मैंने और ट्वेल्व परसेंट से इसको कैलकुलेट किया है। अब ये तीनों के जो आंसर हैं इनको जो है मैं प्लस कर दूंगी तो मेरे पास total future value after three year जो बनेगी thirty eight hundred sixty two point eight three dollar बनेगी, ठीक है। अच्छा जी, अब हम लोग ये देखें कि हम लोगों का दूसरा केस जो था केस बी को, उसका हम लोग को पाँच साल का डाटा दिया हुआ है, तो हमें कहा हुआ है कि पाँच साल के लिए इसकी future value कैलकुलेट करें। हमने जो है वो फर्स्ट ईयर में जो पड़ी हुई अमाउंट थर्टी थाउजेंड उसको पाँच साल के लिए कैलकुलेट करना है, क्योंकि उसको पाँचवें साल तक पहुंचने के लिए फाइव ईयर्स रिक्वायर हैं, ठीक है। तो उसको ट्वेल्व परसेंट से फाइव ईयर के लिए कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ क्वेश्चन में भी आपको शो कर दूं, यहाँ पे ये देखें ये थर्टी थाउजेंड जो हमारे पहले साल में पड़ा हुआ है, इसको यहाँ पर पांचवें साल तक पहुंचने के लिए, पांचवें साल के एंड तक उसको पाँच साल रिक्वायर हैं, तो हमने पाँच साल के लिए कैलकुलेट करेंगे। ये पच्चीस हज़ार जो दूसरे साल में पड़ा हुआ है, इसको पाँचवें साल के आखिर तक पहुंचने के लिए चार साल रिक्वायर हैं, तो इसको चार सालों के लिए कैलकुलेट करेंगे। इसी तरह से बीस हज़ार को तीन सालों के लिए कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि इसको पाँचवें साल के आखिर तक पहुंचने के लिए तीन साल रिक्वायर है। इसको दो सालों के लिए और इसको जो है वो लास्ट वाले को एक साल के लिए हम लोग कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पर देखें, हाँ जी, ये देखें हम लोगों ने जो है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को ट्वेल्व परसेंट rate से ही फोर ईयर्स के लिए कैलकुलेट किया, ठीक है, सिंपल future value का फार्मूला पुट करके। और थर्ड ईयर के लिए हमने जो है, सॉरी, ट्वेंटी थाउजेंड को हम लोगों ने थर्ड ईयर्स के लिए थ्री थ्री ईयर्स के लिए, ठीक है, ये हमारा जो है थ्री ईयर्स के लिए कैलकुलेट होगा फॉर थ्री ईयर्स, ठीक है, कैलकुलेशन इसकी। तो ये अमाउंट आ जाएगी फॉर टू ईयर्स, दो सालों के लिए हम लोग इसको कैलकुलेट, ये चौथे साल की अमाउंट है टेन थाउजेंड जो कि हम लोगों को क्वेश्चन में गिवन है, तो इसको दो पाँचवें साल के एंड तक पहुंचने के लिए दो साल रिक्वायर है, तो इसलिए हमने फॉर टू ईयर्स कैलकुलेशन इसकी की है। वन पॉइंट टू वन टू और टू ईयर्स के लिए इसको कैलकुलेट करेंगे। और इसी तरह से ये पाँचवें साल के स्टार्ट में पड़ी हुई है, हमारे पास पाँच हज़ार का cash flow हुआ है, इनफ्लो हुआ है, इसको हम लोग जो है वो पाँचवें साल के आखिर तक यानी कि इकतीस यकम जनवरी पे हमारे पास ये cash flow पड़ा हुआ है और इकतीस दिसंबर तक एक साल रिक्वायर है इसको पूरा, तो इसको एक साल के लिए हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो ये future value पाँचों की जो आंसर्स आए हैं इनको ऐड कर देंगे, तो पाँचवें साल के आखिर में हमारे पास ये अमाउंट आ जाएगी तेरह लाख आठ हज़ार चार सौ इक्यावन डॉलर जो है हमारे पास अमाउंट आ जाती है at the end of fifth year. इसी तरह से थर्ड केस देखेंगे। थर्ड केस में हमारे पास पहले साल में जो अमाउंट पड़ी हुई है, हमारे पास cash flow जनरेट हुआ है, वो बारह सौ जनरेट हुआ है। अब बारह सौ को चौथे साल तक पहुंचने के लिए कितने साल की ज़रूरत है? चार सालों की ज़रूरत है। यहाँ पर क्वेश्चन में फिर से मैं क्वेश्चन पे जाती हूँ, यहाँ से देखें आप लोग, ये देखें जी बारह सौ है, इसको यहाँ तक पहुँचने के लिए, यहाँ तक चौथे साल के आखिर तक पहुँचने के लिए इसको चार सालों की ज़रूरत है। इस वाले बारह सौ को जो दूसरे का साल के शुरू में पड़ा हुआ है, इसको यहाँ तक चौथे साल में पहुँचने के लिए तीन सालों की ज़रूरत है। इस हज़ार को यहाँ तक पहुँचने के लिए दो सालों की ज़रूरत है और इस उन्नीस सौ को आखिर तक पहुँचने के लिए यानी कि चौथे साल के आखिर तक पहुँचने के लिए तीन चार एक साल की ज़रूरत है। अब ये चार साल का डाटा दिया हुआ है तो चार साल के आखिर में इसका कैलकुलेशन करेंगे। ये पाँच साल के cash flows दिए हुए हैं तो पाँच साल के लिए इसकी कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। और ये तीन साल के दिए हुए हैं तो तीन साल के लिए ही इसकी future value कैलकुलेट करेंगे, यहाँ के पाँच सालों के लिए कर दूँ मैं इसको, ठीक है। ये देखें इनकी हम लोग अब देख लेते हैं कैलकुलेशन। हाँ जी जी, यहाँ पर हम लोगों ने जो है वो बारह सौ का पहले साल में जो पड़ा हुआ था उसको चार सालों के लिए कैलकुलेट किया है, तो हमारे पास ये अमाउंट आई है। फिर दूसरे साल में जो बारह सौ पड़ा हुआ है उसको हमने तीन सालों के लिए कैलकुलेट किया है, तो ये अमाउंट आ गई है, ठीक है। सिंपल future value के फॉर्मूले से कैलकुलेट कर रही हूँ। और थर्ड ईयर में हमारे पास थाउजेंड अमाउंट पड़ी हुई है, उसको फोर्थ ईयर के एंड तक पहुँचने के लिए दो साल रिक्वायर हैं, तो दो सालों के साथ जो है ये देखें टू ईयर्स के लिए इसको कैलकुलेट करेंगे। और थर्ड लास्ट फोर्थ ईयर में हमारे पास जो उन्नीस सौ पड़ा हुआ है उसको वो अपना जो है वो एक फोर्थ ईयर के एंड तक पहुंचने के लिए एक साल रिक्वायर है, तो उसको जो है वो हम लोग एक साल के लिए कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। और ये हमारे पास जो है वो अमाउंट आ गई चार फोर इयर्स की। और हम लोगों ने सबके आंसर को जो है ये देखें अठारह सौ अट्ठासी यानी कि एटीन हंड्रेड एटी एट को, सिक्सटीन हंड्रेड एटी फाइव को और ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी फोर को और twenty one hundred twenty eight को, इन सबको ऐड किया तो at the end of fourth year हमारी जो future value आ गई sixty nine hundred fifty six point five two dollar जो है हमारी अमाउंट आ जाती है। ये हमारी जो है future value तीनों केसेस की कैलकुलेट हो गई। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास जो है वो मिक्स स्ट्रीम का कि हम लोगों ने इसकी जो है present value फाइंड आउट करनी है। फिफ्टीन परसेंट discount rate दिया हुआ है, ये हम लोगों को एक केस के Cash Flows दिए हुए हैं और ये हम लोगों को बी केस के Cash Flows दिए हुए हैं। हम लोग देखते हैं कि किस तरह से इसको जो है वो, अब यहाँ पर देखें इनकी present value फाइंड आउट करनी है, मतलब इनको उस तरफ को लेके जाना है। यहाँ पर फर्स्ट ईयर का जो है वो इधर कैलकुलेट हो जाएगा, सेकेंड ईयर का जो है उसको कितने ईयर्स रिक्वायर है, थर्ड ईयर को इसको कैलकुलेट करने के लिए तो इनको वन बाय वन देखते हैं डिटेल में कि हमारे पास जो है फर्स्ट ईयर में फिफ्टी थाउजेंड पड़ा हुआ है तो उसको फर्स्ट ईयर में एक साल ही रिक्वायर है, ठीक है। अगर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक पड़ा हुआ है तो उसको एक साल ही रिक्वायर है, एक साल के लिए उसको कैलकुलेट करेंगे और एक साल से मैंने पंद्रह परसेंट discount से कैलकुलेट किया तो ये मेरे पास अमाउंट कैलकुलेट होगी। सेकेंड ईयर के लिए, सेकेंड ईयर में हमारे पास फोर्टी थाउजेंड पड़ा हुआ है। अब फोर्टी थाउजेंड को जो है हम present value का फॉर्मूला लगा के इसको जो है वो मैंने फर्स्ट ईयर के यहाँ पर स्टार्ट में लेके जाना है, यानी कि जीरो टाइम पीरियड पे लेके जाना है। तो उसके लिए मुझे जो है वो दो साल रिक्वायर है, एक साल, एक साल दूसरे साल से पहले साल तक पहुंचने के लिए एक साल और एक साल से जीरो टाइम पीरियड पे पहुंचने के लिए दो साल, दो साल रिक्वायर हैं। इस तरह से थर्ड ईयर वाले को तीन साल पहले ये दूसरे साल तक उसकी कैलकुलेशन, फिर दूसरे से पहले साल तक, फिर पहले से जीरो टाइम पीरियड तक, तो इसको तीन साल रिक्वायर हैं, इसको चार साल और इसको पाँच साल रिक्वायर होंगे। इसी तरह से जो है वो हम लोगों ने फिफ्टीन परसेंट से इसको टू ईयर्स के लिए कैलकुलेट किया, देन थर्ड इसको थ्री ईयर्स के लिए कैलकुलेट किया, फिर इसको फोर्थ ईयर के लिए और इसको फिफ्थ ईयर के लिए discounting बैक करते गए हैं। तो हमारी value जो है वो ये देखें, हमारी जो है वो फिफ्टीन परसेंट discount rate से ये हमारी वैल्यूज़ आ गई हैं। अब ये जो हमारे आंसर्स आ गए हैं इसको हम लोग जो है वो ऐड अप कर देंगे तो ये हमारा जो है वो at the end of starting point, यानी कि हमारे पास इतनी जो है वो present value होनी चाहिए, दस लाख नौ हज़ार आठ सौ पचपन डॉलर जो है वो हमारे पास present value होनी चाहिए, ठीक है। ये हमारी present value कैलकुलेट होगी। अब दूसरा केस देखते हैं इसका कि उसकी भी कैलकुलेशन ऐसे ही है, लेकिन उसकी अमाउंट जो है वो ये चेंज, ये वाली अमाउंट चेंज कर दी हुई है। लाइक यहाँ पर जो है वो ये fifty thousand, forty thousand, thirty, twenty and ten thousand था और नेक्स्ट पे हमारे पास टेन से स्टार्ट हो रहा है, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी। तो इनकी कैलकुलेशन जो है वो डिफरेंट आएंगी क्योंकि इनके नंबर ऑफ ईयर्स चेंज हो रहे हैं। तो ये फर्स्ट ईयर में फर्स्ट ईयर के लिए कैलकुलेट करेंगे present value, सेकंड में हम लोगों ने दो सालों के लिए कैलकुलेट की, थर्ड का जो हम लोगों ने थ्री ईयर्स के लिए, इसी तरह से फोर्थ ईयर का फोर्टी थाउजेंड का हम लोगों ने फोर ईयर के लिए कैलकुलेट की present value का फॉर्मूला लगा के, और पाँचवें के लिए जो है पचास हज़ार के अमाउंट को पाँच साल पीछे लेके गए हैं। तो यहाँ पर नंबर ऑफ ईयर्स कितने आएंगे, पाँच आएंगे, क्योंकि हम पाँच साल बैक पे यानी कि इसकी पाँच साल के लिए हमने value present value कैलकुलेट की और इन सब के आंसर्स को हम लोगों ने ऐड कर दिया तो हमारे पास present value इसकी क्या आई, ninety one thousand two hundred seventy two point six जो है वो present value कैलकुलेट हो गई। तो ये तो था आज का हमारा टॉपिक। हम लोगों ने देखा कि मिक्स स्ट्रीम का किस तरह से हम लोग जो है वो मिक्स cash flows जो होते हैं, multiple cash flows भी बोलते हैं इन्हें, उनकी हम लोग future value और present value को किस तरह से कैलकुलेट करते हैं और नंबर ऑफ ईयर्स को किस तरह से हम लोग जो है वो कंसीडर करते हैं हर की हर value की जो है वो present और future value कैलकुलेट करने के लिए। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।